अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। तो आज इस वीडियो में हम करने वाले हैं ये ज़बरदस्त सा लुक, आइज़ मेकअप लुक। तो ये हम यूज़ करेंगे इसमें चार शेड, ठीक है। पहला पहला है Powder शेड, दूसरा जो है वो है Dust glitter, तीसरा जो है वो Chanks glitter है और चौथा जो है वो मेटालिक शेड है, ठीक है। चलिए इस करते हैं वीडियो को स्टार्ट। सबसे पहले आपने क्या करना है, आईब्रो को कॉम से सेट कर लेना। उसके बाद आप कोई भी अपना आईब्रो कलर लें, चाहे आप ब्लैक लें चाहे आप ब्राउन लें। तो मैं ले रही हूँ ब्राउन। उसके बाद आपने क्या करना है, अपने फ्रंट थोड़ा सा छोड़ना है और फ्रंट छोड़ के फिर अपने आईब्रो की फिलिंग करनी है इस तरह से। और फिर आहिस्ता आहिस्ता आपने आगे की तरफ आना है और इस तरह से फ्रंट से भी फिल करना है। फ्रंट से जो है हम हमेशा लाइट कलर रखते हैं और बाकी जो है वो हम डार्क कलर रखते हैं, क्योंकि फ्रंट पे अगर ज़्यादा कलर लगाया जाए तो वैसा लगता है किसी ने मुक्के मारे हो, मतलब बहुत गंदा सा फील होता है। आपने जब भी फ्रंट से कलर लगाना है आपने हल्का कलर रखना है और आ, बाकी फीलिंग जो है आप थोड़े गहरे कलर से, मतलब गहरा कलर करके कर सकते हैं। अब इसके बाद हम करेंगे आईब्रो को कंसील। इसके लिए हमने लिया है कंसीलर, ये देखें इस तरह से। तो ये देखें इनकी आईब्रो बिल्कुल भी नहीं बनी हुई है। अब हम इसको किस तरह से नीट करते हैं ये देखें जी, इस तरह से हमने इसको करना है नीट। ये देखें आपके आईब्रो नहीं बनी हुई है तो कोई मसला नहीं। आपने क्या करना है, आपने कंसीलर लेना है। कंसीलर जो है आपने इस तरह से लेना है। पहले आपने जो आईब्रो के साथ साथ है वो आपने शेप की शेप को मतलब इस तरह से शेप के अकॉर्डिंग आपने कंसीलर लगाना है। उसके बाद आपने क्या करना है, किसी भी स्पंज से आपने अच्छी सी ब्लेंडिंग करनी है। अगर आपने ब्लेंडिंग नहीं की है तो ये जो है शेड बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगेगा। ऐसे ये जो कंसीलर है ये ऐसा मतलब बिखरा बिखरा सा अजीब सा लगेगा। आपने इसकी बहुत अच्छे से सेटिंग करनी है। सेटिंग करने के लिए आपने क्या करना है, आपने टैप करना है। आपने ऐसे घसीटना नहीं है, आपने ऐसे डैप डैप करना है, ठीक है। डैप करके अब आपने क्या करना है, अपने आईब्रो की सॉरी ये जो कंसीलर इसको आपने सेट लाजमी करना है। अगर आप सेट नहीं करेंगे तो आपका जो आई शेड है, आई शेड वाला जो कलर है वो बाद में बिखरते रहेंगे, मतलब ऐसे फैलते फूलते से रहेंगे। तो आपने क्या करना है, आपने इसको फिक्स ज़रूर करना है किसी भी Compact powder से या लूज़ Powder से। अब हम करेंगे आई शेड। ये देखिए Powder वाला आई शेड हम यूज़ कर रहे हैं कॉर्नर पे। तो मैं ले रही हूँ पिंक कलर। ये देखें पिंक कलर को मैंने क्या किया, सबसे पहले इस तरह से क्रीज लाइन में और जो है आइज़ के साथ साथ इसको लगाना है। अब हमने क्रीज लाइन पे लगाने के बाद हमने क्या करना है, इसकी ये इस तरह से वी शेप में हमने इसकी कॉर्नर बनाने हैं, ठीक है। ये देखें ऐसे ऐसे आपने वी शेप में बनाना। अगर आपसे वी शेप में अच्छे से नहीं बनता तो आप क्या किया करें, आप सोल्यूशन टेप लगा लिया करें, उससे फिर बहुत मज़े का बनता है। बाद में वो उतार दिया करें, ज़बरदस्त शार्प कॉर्नर बनता है। तो अब हम क्या करेंगे, इसकी हमने अच्छे से ब्लेंडिंग करनी है। जब भी आप आइज़ मेकअप करें आप इस चीज़ का ध्यान रखें कि आपकी ब्लेंडिंग बहुत अच्छी होनी चाहिए, पड़ा पड़ा कलर नज़र नहीं आना चाहिए। आपने उसको ब्लेंड सही करना है, बस उस कलर को लगाएं, उसके बाद उसकी वहीं पे ब्लेंडिंग करते रहें, फिर लाइन सी पड़ी हुई नज़र नहीं आएगी, बहुत अच्छा सा उठा सा मतलब जो है एक कलर फील होता है।
तो आप हमेशा ये बात याद रखें, ये नहीं कि एक आइज़ का makeup कर लें फिर दूसरी का करें, नहीं, दोनों को आप साथ साथ लेकर चला करें, फिर आपको कलर भी याद रहेंगे और आप जो है इक्वल makeup भी कर पाएंगे। ये देखें हमने दूसरे आई पे भी इसी तरह से हमने सेम कलर लिया और हमने क्या किया, हमने वी को वी बनाया पहले, वी का मतलब है आउटर कॉर्नर बनाया और फिर हमने जो है इसकी क्रीज लाइन वगैरह बनाई है और फिर हम बाकी फिलिंग कर रहे हैं। इसकी हमने अच्छे से वो करनी है, हम लास्ट पे देखेंगे किस में कलर ज़्यादा किस में कम है, हम उसको सेट कर लेंगे। तो आपने जो है दोनों आइज़ को हमेशा आपने इक्वल रखना है। तो ये देखिए अब मैं कर रही हूँ ब्लेंडिंग। ब्लेंडिंग आपकी जो है ना, ब्लेंडिंग पे आपने बहुत ज़्यादा ध्यान देना, ब्लेंडिंग आपकी बहुत अच्छी होनी चाहिए। और साथ साथ आप क्या करें, आपने अगर मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को करें सब्सक्राइब, साथ में बेल का आइकन बटन ज़रूर प्रेस किया करें ताकि जो भी मैं वीडियो डालूँ आपको सबसे पहले मिलती रहे। बहुत इन्फॉर्मेशन वाली वीडियो होती हैं और जो है बहुत तरीके से समझाने की कोशिश करती हूँ। आप जो है इन वीडियो को देखते हुए बहुत अच्छा makeup सीख सकते हैं। तो अब हम क्या करेंगे, हमने लेना है ये मेटेलिक शेड। मेटेलिक शेड जो है वो हम क्या करेंगे, हमने ऐसे अंदर अंदर यूज़ करना है। देखिए इस तरह का ये जो क्रीमी शेड होते हैं इनको मेटेलिक शेड भी बोलते हैं। तो ये हम लेंगे, हमने ऐसे अंदर इस अंदर अंदर सिर्फ यूज़ करना है। हमने क्या करना है, इसकी एक क्रीज लाइन बना लेनी है और हमने अंदर इसकी बहुत अच्छे से सेटिंग करनी है। ठीक है, इस तरह से आपने ऐसे आप इसको प्रॉपर तरीके से लगाएंगे। और ये जो शेड होते हैं ना क्रीम कलर के, इनको हमने क्या करना होता है, हमने फिंगर से यूज़ करना होता है। अगर आप ब्रश वगैरह से यूज़ करते हैं ये बिल्कुल भी अच्छे अप्लाई नहीं होते हैं, ऐसे मतलब रफ रफ से अजीब से लगते रहते हैं। तो आपने हमेशा ये वाला जो मेटेलिक शेड, ये क्रीम शेड जो होते हैं, इनको आपने इस तरह से फिंगर से इस तरह से प्रेस कर करके लगाना होता है। देखिए बहुत मज़े के लगते हैं। तो ये जो एक्स्ट्रा आई शेड वगैरह गिरा हुआ है इसको हम बाद में झाड़ेंगे। हमने पहले अपना आइज़ का काम अच्छे से कर लेना है, ठीक है, बाद में हम सारा कुछ नीट करेंगे। तो ये देखें जी, ये इस तरह से आपने बहुत अच्छे से क्रीम कलर ऐसे अप्लाई कर लेना है। इसके बाद हम क्या करेंगे, हमने करना है ये देखिए लूज़ शिमर। लूज़ शिमर अब हम यूज़ करेंगे इन पे, तो क्योंकि उससे बहुत अच्छे से चमक आती है। अभी आप डिफरेंस देखना कि दोनों में चमक क्या आएगी, लूज़ शिमर में और ये जो क्रीमी शेड में। लेकिन उससे पहले हम क्या करते हैं, हमने नीचे आईब्रो की फीलिंग ये कर लेनी है, आईब्रो को नीचे से हमने कलर दे लेना है, क्योंकि अगर हम पहले लूज़ शिमर लगाएंगे तो उसमें क्रीज पड़ जाएंगी, ज़ाहिर बात है हम ऐसे आइज़ ओपन करवाएंगे। तो हमने क्या करना है, हमने इस तरह से आइज़ के नीचे हमने कोई भी कलर दे लेना। मैं दे रही हूँ पहले ब्राउन, फिर उसको हल्का फिर ब्लैक दिया, ब्लैक को अच्छे से ब्लेंड करना है। ये देखें, अब फिर हम ब्राउन को थोड़ा सा उसके साथ समझ कर देंगे, क्योंकि हमें बहुत ज़्यादा ऐसे ब्लैक ब्लैक वाला नहीं चाहिए। तो हमने लाइट लाइट सा नीचे से रखना है, बस ऐसे फील करना है कि नीचे से जो आइज़ हैं वो चाइनी आइज़ ना लगे। जब हम नीचे से आई को थोड़ा सा फील करते हैं तो फिर वो चाइनीज़ चाइनीज़ टाइप नहीं लगती हैं, फिर वो एक आ, मतलब बहुत अच्छा सा लुक आ जाता है। तो ये देखें ये है लूज़ glitter, अभी हम लगाने लगे हैं लूज़ glitter. लूज़ glitter को आपने क्या करना है, चाहे तो आप जो है इसको सीलर लगा के भी लगा सकते हैं और चाहे तो डायरेक्ट भी लगा सकते हैं। ये डायरेक्ट भी लग जाता है और इसको सीलर से भी लगा सकते हैं। मैं लगा रही हूँ डायरेक्ट। ये देखें जिस शेड का जो शेड मैंने नीचे अप्लाई किया उसी शेड का जो है मैं ये लूज़ glitter लूँगी, सॉरी लूज़ शिमर लूँगी। ये देखें इस तरह से। उसी के ऊपर ऊपर आपने लगाने जो जो हमने वाइट कलर पहले लगाया था उसके ऊपर ऊपर। अभी आप इसमें डिफरेंस देखें, इसमें देखें जिसमें मैं लगा रही हूँ, जिसमें नहीं लगाया उसमें देखें, ठीक है। तो बहुत मज़े का मतलब कैमरे में ये कैप्चर होता है, बहुत मज़े की इसके जो है लुक आती है। इस तरह से हम दूसरी आइज़ पे भी लगाएंगे। ऐसे हमने क्या करना है, ये जो लूज़ शिमर होता है इसको हमने ऐसे प्रेस कर कर के लगाना होता है। ऐसे हमने जो है इसको खींच खींच के मतलब ये रगड़ रगड़ के नहीं लगाना, हमने ऐसे प्रेस करके लगाना है जहाँ पे हमने जो शेड लगाया है उसी के ऊपर। ये नहीं कि नीचे आप काला लगा रहे हैं, ऊपर आप चिट्टा लगा रहे हैं, नीचे आप पीला लगा रहे हैं, ऊपर आप लाल लगा रहे हैं, नहीं, ये चीज़ नहीं होनी चाहिए। जो शेड आपने नीचे अप्लाई की है मतलब बेस दिया है जिस शेड से, वही वही शेड आप जो है ऊपर अप्लाई। तो ये जो लूज शिमर होता है ये बहुत पतला पतला सा होता है, खाली ये क्या करता है, ये शाइन देता है आपकी जो भी आपने eye makeup किया है ना उसके ऊपर आप लगा रहे हैं तो ये शाइन देता है। अभी हम लगाएंगे ये Chanks glitter, ये देखें ये वाले, ठीक है। तो ये Chanks glitter किस तरह से लगाते हैं, ये वाला जो Chanks glitter है इनमें ऑलरेडी ग्लू श्लू जो भी चीज़ है ना वो मिक्स हुई हुई है। और एक ऐसे Chanks glitter होते हैं जिनमें ये चीज़ें कुछ भी मिक्स नहीं हुई होती है। लेकिन अगर आप लॉन्ग लास्टिंग रखना चाहते हैं तो आप जो है पहले जहाँ पे आपने ये अप्लाई करना है वहाँ पे आप चाहे तो सीलर लगा लें, चाहे तो आप आई लैशेज जो ट्रांसपेरेंट ग्लू होती है वो वाली लगा लें और फिर आप लगा लें। तो अगर आप ऐसे भी लगाएंगे तो ऐसे भी चल जाएगा, क्योंकि इनके अंदर जो है ऑलरेडी ये सीलर वगैरह ये ग्लू श्लू ये चीज़ें जो है ना मिक्स होती हैं, तो आप डायरेक्ट भी लगा सकते हैं। देखिए ये मोटे मोटे से चंक्स हैं, ये मैं लगा रही हूँ तो देखना आप कितने मज़े की इसकी लुक आएगी, बहुत मज़े का ये ये जो glitter है ये बहुत मज़े के लगते हैं। और ये ज़्यादातर जो है ये ब्राइडल्स पे मतलब लगाए जाते हैं। तो अगर आप नॉर्मल पार्टी मेकअप पे लगाना चाह रहे हैं तो आप ऐसे ज़रा सा एक दो चंक्स लगाएं, मतलब बहुत ज़्यादा नहीं लगाएं। तो इनको हमने क्या करना होता है, इनको हमने इनर कॉर्नर में बिल्कुल भी नहीं लगाना होता, हमने जो है ऐसे मिड में लगाना होता है।
क्योंकि जब हम इनर कॉर्नर में लगाएंगे तो ये जो Chanks है ना ये चढ़ना शुरू हो जाते हैं, गिरना से शुरू हो जाते हैं। तो इसको आपने क्या करना है, आप कोशिश करें कि ये मिड में लगाएं। मिड में जो है ये ज़्यादा अच्छे भी लगते हैं और मिड में जो है ये ख़राब भी नहीं होते हैं जब हम मिड में इस तरह से लगाते हैं। तो ये देखिए, इसीलिए मैंने पहले नीचे जो है लूज शिमर लगाया था ताकि जो है नीचे से एक मतलब बहुत ज़बरदस्त सी ऐसे ग्लो सी ऐसे चमक सी जो है वो फील होती रहे। फिर मैं इसके ऊपर ये लगा रही हूँ। अगर आपके पास लूज़ glitter नहीं है तो कोई मसला नहीं, जो भी आपके पास glitter है वो आप अपने आई शेड के साथ मिलता हुआ लगाएं, उसके बाद आप अपने आइज़ पे चंक्स लगाएं तो बहुत ही मज़े के लगते हैं। इसको भी आपने चंक्स को क्या करना है, आपने इस तरह से प्रेस कर करके लगाना है, ना कि आपने जो है ऐसे रगड़ रगड़ के नहीं लगाना, आपने प्रेस करके लगाना है, क्योंकि इनके अंदर जो है ऑलरेडी ये ग्लू वगैरह ये चीज़ें सेट हुई होती हैं। जब हम रगड़ कर लगाएंगे तो नीचे वाला जो हमारा कलर है वो उतर जाएगा। तो ये जैसा मेरा जो है आई लैशेज़ के साथ ये चंक्स का फील हो रहा है, आपका नहीं होना चाहिए। आपने क्या करना है, आप मिड में ही रखें, क्योंकि मैं उस साइड से कारी, जिस साइड से कारी देखें उस साइड पर कितना प्रॉपर नज़र, प्रॉपर ज़बरदस्त सा ये चंक्स लगे हैं, और जिस साइड पे मैं नहीं खड़ी हुई थी उस साइड पे देखें एक दो नीचे आ गए, क्योंकि उस साइड पे लाइट पड़ी थी, मुझे नज़र सही नहीं आ रहा था। तो इसलिए जो है आपने इस तरह से आई लैशेज़ के साथ जो है ये चंक्स नहीं लगने चाहिए, थोड़ा सा ऊपर रखें, क्योंकि ये आई लैशेज़ के साथ लगेंगे तो ये गंदे से भी लगते हैं जब हम लाइनर वगैरह लगाएंगे।
तो इसलिए आपने इस चीज़ का ध्यान रखना है कि आपने दोनों साइडों से मतलब जो है वो इक्वल रखने। अब हम लगाएंगे लाइनर। लाइनर को लगाने के लिए हमने क्या करना है, ये देखिए हमारे पास है केक लाइनर। तो केक लाइनर को लगाने के लिए आपको पता है कि हमेशा पानी की ज़रूरत होती है। हमने ब्रश को पहले पानी में डिप करना होता है, गीला करना होता है, फिर जो है हम केक लाइनर लगा सकते हैं। केक लाइनर जो है ड्राई फॉर्म में होता है, तो ये हम डायरेक्ट यूज़ नहीं कर सकते हैं। तो ये देखें, ये मैंने ब्रश को कर लिया गीला। गीला करने के बाद मैंने क्या किया, इसको अच्छे से ये देखें, ये जो केक लाइनर इसके साथ ऐसे अच्छे से वो कर रही हूँ ताकि इसका गहरा सा कलर आ जाए ब्लैक। तो अब हम लगाएंगे लाइनर आइज़ पे। आइज़ पे जब भी आपने लगा लाइनर लगाना है, आपने क्या करना है, आपने यहाँ से स्टार्ट करना है। आपने कभी भी इनर कॉर्नर फ्रंट से स्टार्ट नहीं करना है, क्योंकि अगर आपका इसके अंदर लाइनर वगैरह ज़्यादा है तो वो जो इनर कॉर्नर के अंदर जो है फैल जाएगा। ठीक है, तो इस तरह से आपने लाइनर लगाना है, ये देखें इस तरह से। ठीक है, इस तरह से आपने लाइनर लगाना है ये। और लाइनर लगाते वक्त हमने इस चीज़ का ध्यान रखना है कि जो लाइनर हम लगा रहे हैं ना, वो हमने बहुत एहतियात से लगाना है, क्योंकि जो कस्टमर है या आप खुद हैं तो आपकी इसके दरमियान जो है वो नहीं खुलनी चाहिए आँख। अगर आँख खुलती है जब आपका लाइनर फैला फैला सा होता है, आइज़ के ऊपर लग जाता है, तो वो इसीलिए लगता है क्योंकि लाइनर गीला होता है और आप जो है आइज़ खोल देते हैं या कस्टमर आइज़ खोल देते हैं, इसलिए वो ऊपर के साथ ऊपर जो है वो टच हो जाता है शेड के साथ, तो वो बहुत ही बुरा सा लगता है। फिर उसको सेट करने के लिए फिर जो एक्स्ट्रा टाइम लग जाता है। तो ये देखिए आपने इस तरह से जो है लाइनर आपने फिर आहिस्ता आहिस्ता जो है अपने कॉर्नर की तरफ आना है, फिर आपने बैक पे जाना है इस तरह से फील करते हुए। फिर आपने क्या करना है, अगर आप कॉर्नर बनाना चाह रहे हैं, आपने इस तरह से तिरछी लाइन लगानी है इस तरह से। ठीक है, तो उसको हमने क्या करना है, उसको हमने फ्रंट लाइन से जो है इस तरह से इस तरह से हमने मिक्स कर लेना है। ये देखें इस तरह से,
तो ये आपका बहुत ही मज़े का एक विंग लाइनर सा बन के रेडी हो जाएगा। तो ये देखिए आपने जो है इस तरह से, इसी तरह से जैसे आपने इस साइज़ पे किया इसी तरह से आपने दूसरी आइज़ पे करना है। जब हम लैशेज़ वगैरह लगाएंगे इसका कॉर्नर जो है खुद ब खुद जो है वो अभी अगर मोटा भी हो तो पतला नज़र आना शुरू हो जाता है। दूसरी साइड पर भी हम इसी तरह से लगाएंगे। हमने क्या करना है, हमने इस तरह से आइज़ के दरमियान से मतलब थोड़ा सा या थोड़ा सा दरमियान से आगे से हम स्टार्ट करेंगे, बैक की तरफ जाएंगे, फिर हमने फ्रंट से इस तरह से कॉर्नर बनाना है और फिर हम बैक की तरफ आते हुए इसकी फिलिंग करेंगे। अब हमने ये देखे दूसरी साइड पे जो विंग बनाया उसको भी हमने क्या किया, हमने इसी तरह से तिरछा किया है। ये देखें विंग की जो है हमेशा तिरछी लाइन होती है, उससे ये होता है कि आइज़ जो है आपकी खुली खुली लगती है, उठी उठी सी लगती है। अगर आप विंग नहीं ऐसे लंबा सा लाइनर, लेटा सा लाइनर लगाएंगे तो वो बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता है, ऐसे अजीब से मतलब आइज़ लगती हैं। तो जब आप इस तरह से लगाएंगे तो इस तरह से आपकी आइज़ खुली खुली नज़र आती हैं, उठी उठी सी नज़र आती हैं। अब हमारे पास है ये वाली लैशेज़, ये है नॉर्मल सी लैशेज़ है, फिफ्टी फिफ्टी रुपीज़ या हंड्रेड रुपीज़ की I think मिल जाती हैं। तो ये वाली मैं लगा रही हूँ, आप अच्छी वाली भी लगा सकते हैं, तो मैं लगा रही हूँ ये वाली।
ये वाली लैशेज़ लगाने के लिए आपने सबसे पहले क्या करना है, आपने अपनी लैशेज़ को जो है नाप लेना है, मतलब आइज़ पे रखना है। अगर आइज़ से एक्स्ट्रा है तो आपने वो एक्स्ट्रा लैशेज़ कट कर लेनी है, अगर नहीं है एक्स्ट्रा तो कोई बात नहीं। आपने क्या करना है, इसके जो कॉर्नर से बड़े हुए होते हैं ना कोने से, उनको आपने लाजमी काटना। अगर आप वो नहीं काटेंगे तो फिर आपकी लैशेज़ जो है सारा दिन बार बार उतरती रहेंगी। उतरती हमेशा इसीलिए रहते हैं क्योंकि आप फ्रंट वाले कॉर्नर काटते ही नहीं है ना, आप लैशेज़ का ध्यान रखते हैं कि लैशेज़ हम अगले के आइज़ के बराबर की है या नहीं। बस लैशेज़ उठाई और लगा दी तो वो क्या हो जाता है, सारा बेड़ा गर्क हो जाता है। मतलब वो आइज़ जो प्यारी लगने की बजाय वो बिल्कुल बंदा नमूना सा लग रहा होता है। इसलिए हमेशा लैशेज़ को जो है ना, जहाँ से आपके लैशेज़ के बाल स्टार्ट हो रहे हैं वहाँ से लेकर जहाँ से लैशेज़ के बाल एंड हो रहे हैं वहाँ तक आप उसको नापें और फिर जो एक्स्ट्रा बाल है वो कट कर दें और बहुत ही मज़े की जो है आपकी लैशेज़ जो है वो फिर लगती भी है और नज़र भी आती है और फिर सारा दिन उतरती भी नहीं है। तो लैशेज़ लगाने के लिए आपने इस तरह से बस फ्रंट कॉर्नर से पकड़ कर रख लेना है और लास्ट कॉर्नर तक आपने इस तरह से टच कर देना है। आप कोशिश करें कि जब भी लैशेज़ लगाएं आप तीस सेकंड के लिए जो है लैशेज़ पे ग्लू लगा के आप रख दें, फिर आप तीस सेकंड बाद लगाएं, उससे ये होगा ग्लू थोड़ी सी जो है हल्की सी ड्राई हो जाएगी। जब आप लैशेज़ के साथ लगाएंगे तो वो बिल्कुल फिक्स हो जाएगी। इसी तरह से हम देखिए एक आइज़ पे लैशेज़ लगाई है और एक पे नहीं लगाई है। जिस आइज़ पे लैशेज़ लगाई है वो कितनी ज़बरदस्त लग रही है, जिस पे नहीं लगाई है वो देखें अभी कैसी गंजी गंजी सी लग रही है। तो इसी तरह हम दूसरी लैशेज़ पे भी ग्लू लगाएंगे। ग्लू लगाने के बाद हमने क्या किया है, ये देखें इस तरह से हमने फ्रंट कॉर्नर से पकड़ना है लैशेज़ को और लास्ट तक हमने इसको पकड़ के रखना और हमने आराम से लगा के फिक्स कर देना। बहुत ही ईजी है लैशेज़ लगाना, कोई मुश्किल काम नहीं है। आप दो दो से चार दफ़ा प्रैक्टिस करेंगे और ख़ुद ही अपनी लैशेज़ जो है वो लगा सकते हैं। अक्सर जो है लोग जो है वो सिर्फ makeup खुद कर लेते हैं लेकिन लैशेज़ नहीं लगती। लैशेज़ लगाने के लिए फिर वो पार्लर्स पे आते हैं, लेकिन अगर आप खुद से प्रैक्टिस करें दो से तीन मतलब दफ़ा तो ये जो है लैशेज़ आराम से आप खुद भी घर पे लगा सकते हैं, बहुत ही ईजी होता है। ठीक है, तो अभी हम लगाएंगे ब्रो highlighter. ये देखें आई ब्रो, इसको आई ब्रो highlighter भी बोलते हैं, इसको ब्रो ब्रोन भी आ, मतलब ब्रो ब्रोज भी highlighter बोलते हैं। ये जो हमारी आई ब्रोज की ब्रोज ही होती है ना, इसके ऊपर हमने ये highlighter लगाना होता है। तो मैं लगा रही हूँ ये वाला गोल्डन सा, इसको मैं इनर कॉर्नर में भी लगाऊंगी और यहाँ पे भी लगाऊंगी। ये देखें इस तरह से, इस तरह से हमने इसको highlighter को मतलब लगा लेना है। अगर हमारा यहाँ पे जो शेड है, जो क्रीज लाइन पे शेड इधर उधर हुआ भी होगा ना, जब हम highlighter लगाएंगे तो बिल्कुल इक्वल हो जाएगा। मतलब हम उस हिसाब से लगाएंगे जिस हिसाब से हमने दूसरी आइज़ पे लगाया तो बिल्कुल इक्वल हो जाएगा, ऐसे ऊपर नीचे मतलब बिल्कुल भी नहीं लगेगा। बहुत ही आराम से लग जाते हैं इस तरह के शेड। ये जो मैंने highlighter का शेड लगाया ये है क्रीमी, ठीक है, और गोल्डन शेड है और क्रीमी फॉर्म में ये वाला शेड है। तो अब जब आप लैशेज़ लगा लें तो आप एक दफ़ा जो है लाइनर को फिर से रिफ़्रेश कर लिया करें, क्योंकि लैशेज़ लगने के बाद लाइनर जो है थोड़ा पतला नज़र आना शुरू हो जाता है।
एक लेयर तो ऊपर लैशेज़ की लग जाती है लाइनर के ऊपर, इसलिए पतला नज़र आना शुरू हो जाता है। इसलिए आप जो है लाइनर को एक दफ़ा और जो है वो क्या कर लिया करें, रिफ़्रेश कर लिया करें। हमारे पास जो एक्स्ट्रा चंक्स हैं इधर उधर लगे हुए थे, हम हम उनको झाड़ लेंगे। तो अगर आपके नहीं लगे तो ठीक है, आपको झाड़ने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपके एक्स्ट्रा चंक्स ये देखिए, जैसे यहाँ पे ये देखिए लाइनर मैंने लगाया तो ये कितना मतलब गंदा सा फील हो रहा है। तो इसलिए आपने जब भी चंक्स लगाने हैं आपने क्या करना है, आपने मिड में रखने हैं। दूसरी आइज़ पे देखें मैंने सिर्फ मिड में रखे हैं और कितने मज़े का वहाँ पे लाइनर भी लग के आया और कितने मज़े की आइज़ भी लग रही है। इस पर सिर्फ चंक्स की वजह से, जो चंक्स नीचे की तरफ लगे हैं इसकी वजह से देखें अजीब सा फील हो रहा है। तो इसलिए जो है आपने ये कोशिश करनी है, क्योंकि उस साइड से लाइट पड़ी थी बिल्कुल भी नज़र नहीं आ रहा था। तो ये देखिए जी, ये रही फाइनल लुक। देखिए कितने मज़े का ये ये जो आइज़ मेकअप हुआ हुआ है। उम्मीद है आपको ज़रूर पसंद आया होगा। अगर आपको पसंद आया है तो वीडियो को लाइक शेयर करना नहीं भूलना। वीडियो को लाइक शेयर कर दिया करें, इससे हौसला होता है और और जो है कहाँ वीडियो बनाने को दिल करता है। तो कैसे लगा आज का आपको eye makeup, आपने ज़रूर कमेंट में बताना है। मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।